Rajasthan की पिछड़ी जातियों में शामिल सांसी समाज के पंच प्रमुखों ने खुद को राजपरिवार का बताकर एक नई जानकारी से रूबरू करवाया है। खुद को क्षत्रिय बताने वाले सांसी समाज के लोगों का कहना है कि किसी जमाने में ईरान में उनके पूर्वज शासक हुआ करते थे। सांसी समाज के दावों में कितनी सच्चाई है ये तो इतिहास विशेषज्ञ बता पाएंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि समय के साथ धीरे धीरे पिछड़ते चले गए सांसी समाज के लोग कुछ समय पहले तक चोरी चकारी करते ही अपना पेट भरा करते थे, लेकिन अब वो इस चोरी चकारी के काम से आगे बढ़े हैं।
Rajasthan और देश की अलग अलग संस्कृति की बात करें तो अब तक यही माना जाता था कि राजाओं का जो राज रहा है उसमें आमतौर पे राजपूत समाज के लोग या फिर मुस्लिम देखें तो नवाब खानदान के लोग हुआ करते थे। मगर क्या आपको पता है कि जो सांसी समाज के लोग हैं वो खुद भी ये दावा कर रहे हैं कि उनका अपना एक राज परिवार था, वो राज परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं, खुद को क्षत्रिय भी बताते हैं। इस वक्त हम पहुंचे हैं सांसी बस्ती में, जहां ये क्या दावा कर रहे हैं उनसे ही जानते हैं। क्या इस बात में सच्चाई है, क्या हकीकत है और आखिर आप लोग कौन हैं?
हम वैसे तो राजपूत कौम से ही निकला हुआ एक अंश है, लेकिन लंबे समय में हमारे पे जो अत्याचार हुआ, जुल्म का शिकार होने के कारण अपभ्रंश रूप से अपनी असलियत को भूल चुके हैं लोग। इसमें हमारे सोलहवीं शताब्दी ईसा पूर्व सेकंड धारा के टाइम में ईरान में बादशाह हुआ अर्देशर, जिसका नाम था अर्देशेर, वो सांसी जाति से था। ईरान में पूरा एक प्रदेश है Rajasthan जैसा, जिसका नाम सासान प्रदेश है। वहाँ से जब इस्लाम आया तो हमारे लोग ईरान छोड़ के भागे और भारत के कई भागों में बसे। आपके पुरातत्व लेख में ये सबूत हैं सारे। यहाँ जब हमारे पास कोई रोजगार था नहीं, ना हमारा ऐसा कोई धंधा था, ना ज़मीन के मालिक थे, तो ऐसी परिस्थिति में चोरी करना या ओछी हरकतों में उलझने के कारण समाज बदनाम हुई। लोगों ने चोर साबित करने का प्रयास किया। इतने बड़े संघर्ष से लड़ते लड़ते आज वापस हम अप हुए हैं डाउन से। तो अब हम शहरों में बस रहे हैं जगह जगह, नहीं तो घुमंतु जातियों से संबंध है हमारा। हम भी गधों के ऊपर डेरे लदे फिरते थे, जैसे जोगी हैं, साठी हैं, सांसी हैं, लोहार हैं। ये कौमें सारी एक ही जुड़ी हुई कौमें हैं।
एक और सज्जन से बात करते हैं, आप क्या दावा करेंगे कि क्या आप राज परिवार से हैं?
यस, हम राजा सहसमल के संतान हैं क्या, और हमारे पूर्वज पहले सासानी ईरान से आए हम सोलहवीं शताब्दी में भारत में। राष्ट्रता हमारी हिंदू ही रही, हम मुस्लिम कंट्री से आए पर हमने राष्ट्रता हमारी हिंदू ही रही, अभी तक हमने धर्म कोई परिवर्तन नहीं किया गया क्या। और हमारा उद्देश्य शुरू में हमारे पूर्वज जंगल में रहते थे क्या, जंगल में आज इस गांव कल उस गांव, गांव में कोई रहने नहीं देता था, छुटपुट चोरी करनी क्या।
क्या जानवर उठाना, ये हमारे पूर्वजों का धंधा था पहले। आज हमारा समाज है जो सक्षम है, पढ़ा लिखा है, बहुत ही बच्चे अच्छे पढ़ाई कर रहे हैं।
हमारे साथ एक बुजुर्ग हैं, उनसे भी बात कर रहे थे। आपने तो लंबी उम्र ली है, क्या इस बात में सच्चाई है कि आप राज परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं?
हाँ रखते हैं, हम राजपूती खानदान से निकले हुए हैं, हम क्षत्रिय वंश है। पहले चोरी चकोरी हमारे को बदनाम किया गया था, अब चोरी थोड़ी हो रही है, हम चोरी थोड़ी कर रहे हैं अभी। हम तो बिल्कुल ही सीधे और साधारण बिल्कुल बैठे हैं। पहले यूं हमको बदनाम कर रखा था, हम क्षत्रिय वंश है।
तो आप देख सकते हैं कि सांसी समाज पर भले किसी भी तरह के पैबंद लगते रहे हों, उंगलियां उठती रही हों, लेकिन जिस तरह का दावा समाज के लोगों ने किया है और तथ्यात्मक रूप से जिस तरीके से सोलहवीं शताब्दी से संबंध जोड़ के बताते हैं कि वो उनका उनके जो वंशज रहे हैं वो राज परिवार से रहे हैं, अगर ऐसा है तो अपने आप में जो और लोग दावा कर रहे हैं उनके दावों में एक और दावेदार खड़े हो गए हैं। सुवर्ण सिंह गहलोत के साथ Rajiv Gaur, first India news, Jodhpur.